हाय फ्रेंड, मैं पूर्वा आप लोगों का स्वागत करती हूँ MP SUCCESSORS में। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं टेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो प्रीवियस ईयर एग्जाम पेपर से मैंने लिए हुए हैं जेल प्रहरी के। तो आपने देखा था प्रीवियस वीडियो में मैंने जो 30 सितंबर 2018 का एग्जाम पेपर लिया हुआ था जेल प्रहरी का, उसके मैंने टेन क्वेश्चन कंप्लीट करवा दिए थे। तो ये फोर्थ नंबर की मैथ की सीरीज है जिसमें मैं आपको तीस सितंबर के जो क्वेश्चन पेपर रह गए थे उनको करवा रही हूँ यहाँ पर। तो यहाँ पे हम इलेवन से ट्वेंटी नंबर मैथ के क्वेश्चन यहाँ पर देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखते हैं first question, eleventh number question यहाँ पर क्या है कि कीर्ति ने सात वर्ष के लिए बारह प्रतिशत की दर से दस हज़ार रुपये उधार लिए हैं, तो सात वर्ष के अंत में भुगतान की जाने वाली राशि ज्ञात करें। तो यहाँ पे हमें अमाउंट बताना है, find the amount to be paid at the end of seven year, मतलब कि सात वर्ष बाद वो कितना उसे पे करेगी, वापस करेगी दस हज़ार रुपये पर, अगर बारह प्रतिशत ब्याज लग रहा है उसे प्रति वर्ष, तो सात वर्ष तक कितना ब्याज टोटल करके उसे पूरा उसे वापस करना होगा। तो देखिए अमाउंट बताना है, अमाउंट इक्वल टू मिश्रधन हमें बताना है। तो मिश्रधन क्या होता है, प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट, ठीक है। तो अब यहाँ पे हम प्रिंसिपल देखें तो हमारा क्या हो जाएगा, ten to the power four यानी कि दस हज़ार, और जो इंटरेस्ट होता है वो क्या होता है, वो होता है प्रिंसिपल, ठीक है, यानी कि मूलधन गुणे दर। तो मूलधन हमारा क्या है, ten to the power four, दस हज़ार गुणे दर क्या है हमारी ट्वेल्व परसेंट, तो ट्वेल्व बाई हंड्रेड कर लेंगे, और इंटू टाइम कितना है हमारे पास सात साल, ठीक है। तो सिंपली ये किया। अब हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, ten to the power four plus ये दो जीरो से दो जीरो कट जाएगा तो टेन का स्क्वायर बचेगा, और ट्वेल्व इंटू सेवन कितना होता है एट्टी फोर, तो एट्टी फोर इंटू हंड्रेड कर लेंगे तो यहाँ पर क्या आ जाएगा एट फोर डबल जीरो, ठीक है। अब हम ten to the power four और इसको ऐड करेंगे, दस हज़ार में हम आठ हज़ार चार सौ ऐड करेंगे तो ये क्या बन जाएगा, अठारह हज़ार चार सौ हो जाएंगे, ठीक है। तो ये अठारह हज़ार चार सौ रुपये उसे देने होंगे, दस हज़ार रुपये पर उसे मतलब आठ हज़ार चार सौ रुपये का ब्याज लग जाएगा। तो पूरे जब वो वापस करेगी तो अठारह हज़ार चार सौ रुपये उसे सात साल में भुगतान उसे करना पड़ेगा। तो ऑप्शन नंबर ए जो है वो हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। इस टाइप से इसको निकालना था। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें देखते हैं। तो क्या है कि find the cube root of thirteen point eight two four, ठीक है। तो घनमूल निकालना है, घनमूल क्या होता है, क्यूब रूट यानी कि घनमूल, ठीक है। तो thirteen point eight two four का अगर हम निकालें तो कैसे करेंगे, तो यहाँ पे जो पॉइंट है इसको हम हटाएंगे तो पॉइंट के बाद थ्री जीरो लग जाएंगे, थ्री पॉइंट है क्योंकि, ठीक है। सिंपली यहाँ तो हो जाएगा टेन। अब इसका हम देखेंगे क्यूब रूट की ये किसका क्यूब रूट है, तो ये ट्वेंटी फोर का क्यूब रूट है। ट्वेंटी फोर को तीन बार मल्टीप्लाई करेंगे, twenty four into twenty four into twenty four, तो ये तेरह हज़ार आठ सौ चार चौबीस बन जाएगा। अब सिंपली यहाँ पे क्या हो जाएगा, टेन है नीचे तो यहाँ पे कितना बन जाएगा टू पॉइंट फोर, ठीक है। तो इसका जो आंसर होगा वो हो जाएगा टू पॉइंट फोर। तो ऑप्शन नंबर थ्री जो है वो ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। इस टाइप से इसको करना था। अब देखते हैं थर्टीन नंबर क्वेश्चन। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो थर्टीन नंबर क्वेश्चन में क्या करना है हमें, find the ninth term of the series, series का नौवां पद बताना है। नौवां पद अपन को पता है सीरीज ये किसमें है, एपी में है, क्योंकि इसमें देखिए चार है, फिर सात है, फिर दस है, फिर तेरह, तो इनके बीच का जो डिफरेंस है वो कितना है, तीन तीन है, है ना। तो डी इक्वल यहाँ पे क्या हो जाएगा, डी इक्वल थ्री हो जाएगा और ए इक्वल होता है फर्स्ट टर्म, तो फर्स्ट टर्म क्या है यहाँ पे फोर, और ये किसकी है, एपी की सीरीज है। तो यहाँ पे इसका जो नाइन्थ टर्म निकालना है तो टी एन इक्वल क्या होता है एपी की सीरीज में, A plus N minus one into D. तो यहाँ पे हमें लिख देंगे टी एन इक्वल हमारे पास नाइन है, नाइन्थ निकालना है तो ए की वैल्यू हमारे पास फोर है प्लस एन इक्वल क्या है नाइन और माइनस वन इंटू डी की वैल्यू कितनी है थ्री। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा four plus nine minus one हो जाएगा एट, एट इंटू थ्री तो कितना हो जाएगा आठ तीन चौबीस, तो चौबीस और चार कितना हो जाता है अट्ठाईस, तो ट्वेंटी एट जो है वो हमारा आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर फोर हम देखेंगे तो ये हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। इस टाइप से इसको करना था। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे, तो फोर्टीन्थ नंबर क्वेश्चन क्या है, तो ये है कि which of the following number is the greatest, कौन सी संख्या बड़ी है। तो आप खुद से देखें इसमें कि ये तेईस हज़ार चौवन है, ये चौबीस हज़ार तिरपन, तो ये बड़ा हुआ, फिर तेईस हज़ार पैंतालीस है, फिर चौबीस हज़ार पैंतीस, तो ये भी बड़ा हुआ। तो चौबीस चौबीस में से ये चौबीस पैंतीस है फोर्थ नंबर पर और ये चौबीस तिरपन है, तो जो चौबीस तिरपन है हमारा राइट आंसर हो जाएगा क्योंकि ये सबसे बड़ी संख्या है, तो चौबीस तिरपन इज़ द राइट आंसर. इस टाइप से इनको करने होते हैं। आप फिफ्टींथ नंबर क्वेश्चन देखेंगे तो आप खुद से देखिए कितना ईजी लेवल है। आप चाहें तो इसमें ट्वेंटी में ट्वेंटी स्कोर कर सकते हैं और बाकी अदर सब्जेक्ट में भी आपको ऐसी कमांड बनानी है तो जिससे आपके हंड्रेड में से कम से कम आप एट्टी एट्टी फाइव प्लस लाएँ तो आपका सिलेक्शन के हंड्रेड परसेंट चांसेस हैं। और साथ में आपको क्या करना है कि आपको जो है वो प्रैक्टिस करनी है फिजिकल की भी, ठीक है। तो आपको दौड़ वौड़ भी रोज़ कंटिन्यू करनी है और जो वेट वगैरह उठाने का है उसको भी करके रोज़ आपको करते रहना है, ठीक है। अब फिफ्टींथ नंबर क्वेश्चन देखें तो यहाँ पे लिखा है if nine worker can build a wall in twenty eight hour then how many workers will the require to do the same work in twenty one hour. वो बोल रहा है कि अगर नौ श्रमिक जो है वो एक दीवार को अट्ठाईस घंटे में बना सकते हैं तो समान कार्य को इक्कीस घंटों में करने के लिए कितने श्रमिकों की आवश्यकता होगी, ठीक है। तो यहाँ पे हम देखते हैं तो नौ श्रमिक एक दीवार को अट्ठाईस घंटे में बना सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखें कि जो नौ श्रमिक हैं वो एक दीवार को, तो दीवार मतलब वर्क कितना है एक है, वो अट्ठाईस घंटे में बना लेते हैं, ठीक है। तो श्रमिक इंटू घंटा लिखेंगे और मतलब आवर, और नीचे हम क्या लिखेंगे टाइम, ठीक है। तो टाइम क्या है वन आवर में, मतलब कि हमारा वर्क कितना है वो हमें बताना है कि तो एक वर्क है, ठीक है, एक वर्क है। तो nine into twenty eight by eleven, ऐसे ही इसको समान कार्य को समान कार्य है और कितने श्रमिक बना लेंगे, तो हमने माना है एक श्रमिक बना लेंगे इक्कीस घंटों में, तो इक्कीस घंटों में, ठीक है। और नीचे हम क्या लिखेंगे यहाँ पर, ये भी कितने में करना है कि समान कार्य है, मतलब कि एक ही वर्क है इसमें भी। तो अब बस इनको डिवाइड कर देना है हमें, तो थ्री थ्री जा नाइन और थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन और सेवन से यहाँ काटेंगे तो फोर आ जाएगा। तो थ्री इंटू ये थ्री ऊपर रहेगा तो थ्री इंटू फोर कितना हो जाएगा, ट्वेल्व। तो एक्स इक्वल कितना आ गया, ट्वेल्व, मतलब कि ट्वेल्व वर्कर्स हमें लगेंगे अगर हमें इक्कीस घंटों में करवाना है काम, तो हमें बारह श्रमिकों की आवश्यकता पड़ेगी। तो ऑप्शन नंबर जो है वो फोर आपका आंसर हो जाएगा। इस टाइप से इनको करना होता है, ठीक है। अब हम यहाँ पे सिक्सटीन्थ नंबर क्वेश्चन देखें तो सिक्सटीन्थ नंबर क्वेश्चन यहाँ पर क्या है, तो यहाँ पर है कि यहाँ पर ये बताया गया है कि 2.5 इंटू इतने मतलब कि 2.5 इंटू वन मीटर स्क्वायर परिमाण वाला एक दरवाज़ा और 1.5 मीटर इंटू वन मीटर परिमाण वाली दो खिड़कियों के फ्रेम हैं और सात मीटर इंटू सिक्स मीटर परिमाण वाली एक दीवार पर लगाए गए हैं, ठीक है। तो दीवार को पेंट करने के लिए कुल श्रम लागत ज्ञात करें। यदि दीवार के एक मीटर स्क्वायर की पेंटिंग पेंटिंग के लिए श्रम लागत चार रुपये है। सिंपली इसका ये है कि एक आपका सपोज ये है आपका घर, ठीक है, इसमें एक जो दीवार है उस पर एक गेट है और दो विंडो हैं इस टाइप से, ठीक है, ये विंडो। तो उसने कहा कि ये जो पूरा मतलब कि एक दीवार है उसका जो माप है वो कितना है, उसका एरिया कितना है, एरिया ऑफ वॉल लिख दे रहे हैं यहाँ पर, तो वो कितना है सेवन इंटू सिक्स, मतलब कि कितना हो गया सात छंग बयालीस मीटर स्क्वायर है, ठीक है, ये आप नोट कर लेना। अब उसने बोला कि उसमें एक दरवाज़ा है उस दीवार में, तो दरवाज़ा कितना है ट्वेंटी फाइव इंटू वन, मतलब two point five metre square का एक दरवाज़ा है, ठीक है। तो एरिया ऑफ क्या हो गया, डोर, ठीक है, तो एरिया ऑफ डोर लिख दिया। फिर एरिया ऑफ विंडो निकालना, विंडो कितनी है, टू है, तो टू इंटू विंडो का एक विंडो का माप कितना है one point five into one equals to one point five और मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ पर तो कितना हो जाएगा थ्री मीटर स्क्वायर, ठीक है। तो टू पॉइंट फाइव मीटर स्क्वायर का एक दरवाज़ा है और थ्री मीटर स्क्वायर का यहाँ पर एक क्या हो जाएगा, दो खिड़कियाँ हो जाएंगी, ठीक है। तो मिलाकर कितना एरिया हो गया, तो फाइव पॉइंट फाइव एरिया हो गया। तो फाइव पॉइंट फाइव मीटर स्क्वायर का जो एरिया है वो दीवार में से कम हो जाएगा, ठीक है, उतने में क्योंकि पेंट नहीं होगा। अब देखो आप जैसे दीवार है तो यहाँ यहाँ तो पेंट हो जाएगा, लेकिन दरवाजे और खिड़कियों में पेंट नहीं करना है, दीवार का पेंट का उसने पूछा है, तो इसे हम यहाँ से सब्ट्रैक्ट कर देंगे, ठीक है। तो जब हम इसे सब्ट्रैक्ट करेंगे तो यहाँ पर कितना आ जाएगा फाइव पॉइंट, यहाँ पर कितना आ जाएगा और यहाँ पे आ जाएगा सिक्स और यहाँ पर कितना आ जाएगा थ्री, मतलब कि थर्टी सिक्स पॉइंट फाइव यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। तो thirty six point five metre square जो रहेगा वो एरिया हो जाएगा हमारा, जितने में हमें पेंट करवाना है, ठीक है। आप इतना नोट कर लेना। और यहाँ पे कितना है थर्टी सिक्स पॉइंट फाइव। अब नेक्स्ट मैं आगे बता रही हूँ इसमें, तो अब देखिए एरिया आपका कितना, जो जितना एरिया बॉल का बचा हुआ है वो टोटल एरिया कितना बचा है, total wall area to paint के लिए कितना बचा है thirty six point five metre square, ठीक है।
और एक मीटर का चार्ज कितना है चार रुपये, तो thirty six point five metre का चार्ज क्या होगा thirty six point five into four rupees, तो कितने रुपीज़ हो जाएंगे यहाँ पर वन फोर्टी सिक्स। आप इनका मल्टीप्लाई करेंगे तो वन फोर्टी सिक्स जो है वो आपका आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर ये जो है वो आपका आंसर हो जाएगा। इस टाइप से इसको करना था, ठीक है। आपको कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में आप लोग मुझसे पूछ सकते हैं। अब देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन कि दिए गए समीकरण में x का मान ज्ञात कीजिए। तो सिंपल ये है, x का मान ज्ञात करना है तो इनको दोनों साइड आपको डिवाइड कर देना है। बीस को आपको इस साइड डिवाइड करना है और फाइव का यहाँ पे तो सेवन प्लस फोर एक्स आपको कर लेना है और इंटू यहाँ पर क्या करना है ट्वेंटी और इक्वल में क्या है फाइव इंटू ये इक्वेशन इस साइड चली जाएगी, ठीक है, minus three x plus nine. अब आप इसको खुद से सॉल्व करें तो आप सात का करेंगे मल्टीप्लाई इसमें तो कितना हो जाएगा वन फोर्टी प्लस टू का इसमें करेंगे फोर में तो दो चौको आठ, यहाँ पे हो जाएगा कितना आपका अस्सी हो जाएगा, ठीक है ये, ठीक है। अब ऐसे इसको करेंगे तो पाँच तीन पंद्रह हो जाएगा और माइनस का एक्स, ठीक है, और प्लस फाइव इंटू नाइन कितना हो जाएगा फोर्टी फाइव। इस टाइप से आपको करना था, ठीक है। और यहाँ पे ये क्या है एट्टी एक्स है, ठीक है। एक सेकेंड, यहाँ पे आपका कितना था ये, हाँ ट्वेंटी था, ठीक है, तो ट्वेंटी एक्स और ये इतना हो गया। अब आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं तो आप सिंपली क्या करेंगे वन फोर्टी में से फोर्टी फाइव सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो यहाँ पे आ जाएगा फाइव, है ना, और यहाँ पे आ जाएगा नाइन नाइन्टी फाइव ये आ जाएगा अब जब फोर्टी फाइव राइट साइड में जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे फिफ्टीन में से एट्टी, आप फिफ्टीन पहले ये माइनस में था और यहाँ पे एट्टी जो एक्स है वो भी यहाँ पे आके क्या हो जाएगा माइनस में हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, ये भी कितना हो जाएगा नाइन्टी फाइव एक्स हो जाएगा और ये किस में रहेगा माइनस में, क्योंकि ये इस साइड जाएगा तो माइनस में और ये इस साइड जाएगा तो माइनस में, ठीक है। तो अब नाइन्टी फाइव से नाइन्टी फाइव कट जाएगा तो एक्स इक्वल यहाँ पर क्या आ जाएगा माइनस वन बचेगा। तो यहाँ पे जो आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट ये आपका आंसर हो जाएगा वन, माइनस वन आंसर, ठीक है। तो ये आपको करना था इस टाइप से। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पे एटीन्थ नंबर क्वेश्चन। तो क्या है यहाँ पर कि one zero six eight into four eight six into nine two eight का स्क्वायर एक संख्या होगी जो खाली स्थान अंक पर समाप्त होती है। तो हम तब हमें इसका यूनिट डिजिट बताना है, तो कैसे बताएंगे, तो यहाँ पे जितनी भी मल्टीप्लिकेशन में फैक्टर है उन सबका स्क्वायर करेंगे और लास्ट डिजिट देखेंगे। तो सबसे पहले हम एट का देखें तो एट का स्क्वायर करो सिक्सटी फोर, तो फोर ले लिया मल्टीप्लाई, यहाँ पे क्या है सिक्स, सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स, तो सिक्स ले लिया, ठीक है। अब फिर यहाँ पे है एट, तो एट का स्क्वायर कितना होगा सिक्सटी फोर, तो फिर फोर ले लिया। अब इन तीनों का मल्टीप्लाई कर देंगे तो यहाँ फोर फोर जा कितना आ जाएगा सिक्सटीन इंटू सिक्स, तो कितना आ गया 96। तो 96 का यूनिट डिजिट क्या है, यानी कि जो अंतिम अंक है किस अंक पर समाप्त हो रहा है, सिक्स पर, तो सिक्स क्या हो जाएगा इसमें आंसर हो जाएगा आपका number that end in digit six, six इसका राइट आंसर हो जाएगा, सिक्स पर ये खत्म हो गया, ठीक है। इनका स्क्वायर अगर हम करेंगे, दो तीनों का मल्टीप्लाई करके फिर स्क्वायर करेंगे तो जो एंड होगा वो शब्द रहेगा सिक्स। इस टाइप से इसको करना था। अब देखते हैं नाइनटीन्थ नंबर क्वेश्चन। तो यहाँ पे नाइनटीन बॉल भी हल करें तो यहाँ पे क्या है, पंद्रह की जो पावर है वो थ्री है और पाँच की पावर भी तीन है, तो फिफ्टीन बाई फाइव की पावर हम यहाँ पे थ्री लिख लेंगे और होल पावर कितना है टू है, तो फाइव थ्री या फिफ्टीन थ्री आ गया और थ्री की पावर है थ्री और उसकी पावर है टू, तो जब पावर के ऊपर पावर होती है तो उनका मल्टीप्लाई हो जाता है, तो थ्री टू या सिक्स यानी कि थ्री की पावर सिक्स हो जाएगा। थ्री की पावर सिक्स का जब आप मल्टीप्लाई करेंगे three three into three into three six times, तो कितना आ जाएगा सेवन ट्वेंटी नाइन यहाँ पर आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर थर्ड जो है वो आपका आंसर हो जाएगा, राइट आंसर, ठीक है। अब यहाँ पे हम देखते हैं लास्ट क्वेश्चन ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन। तो यहाँ पे क्या करना है, अरेंज करना है हमें असेंडिंग ऑर्डर, आरोही क्रम में, यानी कि बढ़ते क्रम में हमें इस सीरीज को करना है। तो हम क्या करेंगे, सिंपली यहाँ पे देखिए आपको सिंपली इसको पूरा बना लेना है। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे सेवन है, यहाँ भी सेवन है, यहाँ नाइन है, यहाँ नाइन है। तो हम क्या करेंगे कि सबको एक सा बना लेंगे बेस को। तो नीचे वाला हम देखेंगे डेनोमिनेटर, डेनोमिनेटर में हम क्या देखेंगे, यहाँ सेवन है तो यहाँ नाइन नहीं है, तो यहाँ पे हम नाइन का ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर लेंगे, ठीक है। इसी टाइप से हम यहाँ पे माइनस फाइव बाई सेवन है तो यहाँ भी नाइन का मल्टीप्लाई कर लेंगे, ठीक है, ऊपर नीचे। फिर उसी टाइप से हम थर्ड इसमें कर लेंगे माइनस एट बाई नाइन और इंटू कर लेंगे हम कितना नाइन, नहीं अब इसमें क्या है सेवन नहीं है तो सेवन बाई सेवन का मल्टीप्लाई कर लेंगे। और लास्ट वाले में भी हम ऐसे ही करेंगे eight by nine into seven by seven, ठीक है। अब फिर हम इनके सबके फैक्टर्स को लिख लेंगे। तो नाइन इंटू थ्री कितना हो जाएगा ट्वेंटी सेवन, ठीक है। हम इसको नेक्स्ट उसमें मैं आपको बता रही हूँ, आप इतना नोट कर लो, इन सब का फिर मल्टीप्लाई करके लिखेंगे तो मैं बता रही हूँ नेक्स्ट में, ठीक है। तो अब यहाँ पे जैसे हमने यहाँ पर किया तो यहाँ पे नाइन इंटू माइनस थ्री था तो वो हो जाएगा minus twenty seven by sixty three. हमें सबके बेस को सेम कर लेना है। फिर माइनस फाइव इंटू नाइन लिखा था तो वो हो जाएगा minus forty five by sixty three, ठीक है। फिर उसके बाद हमने किसका मल्टीप्लाई किया माइनस एट बाई सेवन का, तो क्या हो जाएगा minus fifty six by sixty three, ठीक है। फिर उसके बाद क्या था एट बाई नाइन था तो इंटू हमने काय का करा था यहाँ पर सेवन बाई सेवन का, ठीक है। तो यहाँ पे कितना हो गया था fifty six by sixty three, ठीक है। तो यहाँ पे अब हम देखेंगे कि यहाँ पे जो है सबसे बड़ा कौन सा है, फिर उससे छोटा, मतलब हमें इसे असेंडिंग ऑर्डर में लिखना है, मतलब कि छोटा फिर उससे बड़ा फिर उससे बड़ा फिर उससे बड़ा। तो अब हम इसमें सबसे छोटा देखें तो सबसे छोटा कौन सा होगा, माइनस में आप देखें माइनस की संख्या जितनी बड़ी होगी वो उतनी छोटी होगी। तो अब बेस तो सबका सेम है सिक्सटी थ्री, तो हमें ऊपर वाली डिजिट चेक करनी है। ऊपर वाले में सबसे छोटा देखें तो माइनस फिफ्टी सिक्स है, क्योंकि माइनस की जो वैल्यू होती है वो छोटी होती है, ठीक है। तो पहले हमारा ये वाला टर्म आ जाएगा थर्ड टर्म, यानी कि माइनस एट बाई नाइन जो है वो हमारा सबसे छोटा हो जाएगा। फिर उससे बड़ा कौन सा होगा, माइनस फोर्टी फाइव वाला टर्म, यानी कि माइनस फाइव बाई सेवन हो जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद हम अगर देखें तो यहाँ पर, तो इसके बाद हम देखें तो फिर कौन सा टर्म होगा यहाँ पर, फिर ट्वेंटी सेवन वाला, तो मतलब कि माइनस थ्री बाई सेवन हो जाएगा, ठीक है। फिर उससे बड़ा अगर हम देखें तो फिर fifty six by sixty three, ये कौन सा टर्म था, एट बाई नाइन, ठीक है। तो इस टाइप से हम करेंगे अरेंजमेंट। तो माइनस एट बाई नाइन सबसे पहले है, तो थर्ड नंबर ऑप्शन हम देखेंगे तो माइनस एट बाई नाइन, फिर उससे बड़ा होगा माइनस फाइव बाई सेवन, उससे बड़ा होगा माइनस थ्री बाई सेवन और सबसे बड़ा होगा एट बाई नाइन। तो इसका जो आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर थर्ड हो जाएगा। इस टाइप से आपको करने होते हैं कि आप बेस सेम कर लें, फिर ऊपर की डिजिट कर लें कि कौन सी छोटी है कौन सी बड़े। तो इस टाइप से ये ट्वेंटी क्वेश्चन समाप्त हो जाते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम जो मतलब तीस सितंबर का जो सेकंड शिफ्ट का पेपर था उसके जो मैथमेटिक्स के क्वेश्चन थे उनको सॉल्व करेंगे। तो आप लोगों को वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में बताएं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें। जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आप लोगों को इस टाइप की वीडियोज़ मिलती रहेंगी। Thanks for watching my videos. Please like, share and subscribe. और आप लोगों को प्रीवियस वीडियो वगैरह देखना है तो आप लोग प्लेलिस्ट पर जाकर देख सकते हैं। Thank you.